हो सकता है कि iPhone 8, iPhone 8 Plus, iPhone X, Samsung S8, Samsung S7 में wireless charging होती है बिना किसी wire को connect किये हुए तो ये बात आपको हैरानी में जरूर डाल कि आखेर कार बिना connect किये बिना electricity board से जोड़े हुए किसी phone में charging कैसे हो सकती हेलो फ्रेंट्स, आज के हमारे इस वीडियो के सेक्शन में हम आपको एक नई technology के बारे में बताने जा रहे हैं जो है wireless charging आखेर कार wireless charging कैसे काम करती है जादतर wireless charger magnetic induction के थूँ phone charge करते हैं जिसके जरिए phone को charger पर रखते ही phone charge होना शुरू हो जाता है तो आएए दोस्तों अब हम जानते हैं कि आखेर कार ये काम कैसे करता है फोन को charge करने के लिए सबसे पहले आपको wireless charger पर रखना होगा जैसे ही wireless charger electric board से connect होगा वैसे ही जो उसमें wires है वो magnetic field create करेंगी और फोन को उस पर रखते ही जो फोन के अंदर में coil है वो magnetic field को electric current में convert कर देगी इससे आपका phone charge होगा आपके smartphone में उसका hardware होना बहुत जरूरी है तब ही wireless charging होगी और अगर ऐसा नहीं है तो आप उसमें coil add-on करवा सकते हैं जिससे की आपको wireless charging में मदद मिलेगी इसके लिए आप supporting adapter भी खरीच सकते हैं जिसके जरीए आप wireless charging कर सकते हैं हारत में wireless charging की जो तकनीक है वो अभी नहीं है इस तकनीक के जरीए आप electric shock से बच सकते हैं आप आपका electricity slave कर सकते हैं लेकिन इसमें अभी भी बहुत सी कमिया बात जब भी हम wireless charging के लिए charger को connect करते हैं अगर वो हलका सा भी हिल जाता है तो charging नहीं होती है इसमें बहुत ही बारी समय में इसके काम किया जाए इस तकनीक को और सुधारा जाए आज की हमारे इस वीडियो में हमने technology से जुड़ी वी बाते ही अगर ये वीडियो अपको पसंद आया है तो like कीजी और अपने friends के साथ share करना बिलकुल मत भूलिएगा और ऐसे ही interesting videos देखने के लिए हमारा चैनल जरूर subscribe करें और bell icon दबाना बिलकुल मत भूलिएगा thank you